रिमझिम बहुत अमीर थी। वो अपनी माँ के साथ रहती थी। उसकी माँ को अक्सर उसकी चिंता सताया करती थी, क्योंकि रिमझिम बचपन से गंजी थी और उसका कोई दोस्त नहीं था। बड़ी होकर वो कामयाब तो बहुत होती है, मगर इसका टकलापन अभी भी उसका पीछा नहीं छोड़ रहा था। फिर उसकी मुलाकात नीरज से होती है और कुछ ऐसे हालात बनते हैं कि रिमझिम नीरज के घर अमीर ganji bahu बनकर आ जाती है। आइए साथ में देखते हैं रिमझिम की कहानी। एक दिन रिमझिम सुबह बैठकर नाश्ता कर रही थी कि तभी उसकी माँ रिमझिम के सेक्रेटरी पिंटू अंकल के साथ वहां आती है। बेटा रिमझिम, देखना, पिंटू अंकल एक लड़के के बारे में बता रहे हैं, तू उससे मिल क्यों नहीं लेती? ओफो माँ, फिर वही बात। आप अच्छे से जानती हैं कि कोई भी लड़का मेरे टकलेपन की वजह से मुझसे शादी नहीं करना चाहता।
नहीं बेटा, ऐसा नहीं है। बस तुम जब लड़के से मिलना तो एक नकली विग लगा लेना।
अच्छा, और उससे क्या होगा? बाद में तो लड़के को पता चलना ही है ना। और मैं इतनी कमजोर भी नहीं हूँ, मुझे किसी लड़के की जरूरत नहीं है। और पिंटू अंकल, अगर आपने दोबारा माँ से शादी के बारे में कोई बात की तो मैं आपको ही नौकरी से निकाल दूंगी। ये सुनकर पिंटू डर जाता है और चुपचाप वहां से चला जाता है। क्या रिमझिम तू भी। माँ बस भी करो, मैंने इतनी मेहनत से पापा की कंपनी को आगे बढ़ाया और मुझे अपना काम करने में ही खुशी मिलती है। मुझे शादी नहीं करनी और कोई लड़का नहीं चाहिए। पर रिमझिम, लेकिन रिमझिम अपनी माँ की बात सुने बिना वहां से गुस्से में चली जाती है। रिमझिम की नाक पर हमेशा गुस्सा रहता था, मगर वो दिल की साफ थी। मुझे पता है कि रिमझिम झूठ बोल रही है, भला शादी कौन लड़की न करना चाहेगी। वो ये सब सिर्फ इसलिए कह रही है क्योंकि उसे डर है कि जब लड़का उससे मिलने आएगा तो उसके टकलेपन का मजाक उड़ाकर चला जाएगा। रिमझिम की माँ रिमझिम के लिए बहुत परेशान रहती है। रिमझिम घर से निकलकर अपनी कार में बैठ जाती है और ऑफिस की तरफ जाने लगती है कि तभी वो देखती है एक बूढ़ी औरत रास्ता पार कर रही थी। अचानक से एक बाइक वाला उस औरत को टक्कर मार देता है और डर के मारे भाग जाता है। कोई भी उस औरत की मदद के लिए आगे नहीं आता। ओफो, लगता है मुझे ही जाना चाहिए और उनकी मदद करनी चाहिए। रिमझिम गाड़ी से उतरकर उस औरत के पास जाती है और उनसे कहती है, माँ जी, ज्यादा चोट तो नहीं लगी? आइए चलकर मेरी गाड़ी में बैठ जाइए, मैं आपको यहाँ पास के अस्पताल तक छोड़ दूंगी। शुक्रिया बेटा, बस पैर में थोड़ी चोट लग गई है शायद, बड़ा दर्द हो रहा है। कोई बात नहीं माँ जी, आइए मैं आपको ले चलती हूँ। रिमझिम उस बूढ़ी औरत को हॉस्पिटल छोड़ देती है और फिर उसके बेटे को भी फोन करके वहां बुला लेती है। माँ जी, आपके बेटे ने कहा है वो यहाँ पास में ही है, आता ही होगा, बस मुझे देर हो रही है इसलिए मुझे जाना होगा। ठीक है बेटा, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। इसके बाद रिमझिम अपने ऑफिस चली जाती है। उधर रिमझिम अपने ऑफिस में हमेशा गुस्से में ही रहती थी। सभी ऑफिस वाले उससे बहुत डरते थे। आज ऑफिस में रिमझिम ने एक जरूरी मीटिंग रखी हुई थी।
वहां पहुंचकर रिमझिम सबसे बोलती है, सब लोग मेरी बात ध्यान से सुनो। अगले हफ्ते हमें एक बहुत जरूरी कॉन्ट्रैक्ट मिलने वाला है। उसके लिए तुम सबको बहुत मेहनत से काम करना पड़ेगा और तो और नाइट शिफ्ट भी करनी पड़ेगी, तभी हमें वो कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा। ये सुनकर सभी ऑफिस वाले परेशान हो जाते हैं, लेकिन वो सब रिमझिम से कुछ कह नहीं पाते। उनमें से दो लड़कियां मीटिंग से बाहर निकलकर रिमझिम की बुराई करने लगती हैं। एक लड़की पूजा कहती है, ये टकली बॉस हमसे इतना काम करवाती है, मेरा तो दिमाग ही खराब हो गया, अब हमें नाइट शिफ्ट भी करनी पड़ेगी। सही कह रही हो पूजा, ये इसकी शादी नहीं हो रही है ना, उसका गुस्सा ये हम सब पर निकाल रही है। अरे मैंने तो सुना है कि पिछली बार जो लड़का इसे देखने आया था वो इसे सर पर लगाने का तेल देकर चला गया। <laughs> इस बात से दोनों लड़कियां हंसने लगती हैं, लेकिन तभी पीछे से रिमझिम गुस्से में वहां आ जाती है। उसने उन दोनों की सारी बातें सुन ली थी। रिमझिम को देखकर नीलम और पूजा थर थर कांपने लगती हैं। बॉस आप यहाँ? वो वो अब वो मैंने कुछ नहीं कहा, वो तो ये नीलम थी। चुप, एकदम चुप, मैं तुम दोनों को अभी के अभी काम से निकाल रही हूँ, चली जाओ मेरे ऑफिस से। रिमझिम दोनों को कंपनी से निकाल देती है और गुस्से में अपने ऑफिस में जाकर बैठ जाती है। तभी वहां पिंटू अंकल आ जाते हैं।
अरे बेटा, ये क्या किया? देखो, मैं तुम्हारा सेक्रेटरी भी हूं, इसलिए बता रहा हूं, कंपनी में तो हर कोई तुम्हारी पीठ पीछे कुछ ना कुछ बोलता ही है, मगर सबको हम थोड़ी ना यहां से निकाल सकते हैं। और अगले महीने जो डील चाहिए हमें, उसके लिए हमें ज्यादा से ज्यादा लोगों की जरूरत पड़ेगी। और नीलम और पूजा बहुत काम की लड़कियां थी।
बस करिए अंकल, अब मुझे और कुछ नहीं सुनना, बहुत हो गया। ये मेरी कंपनी और मेरा जो मन करेगा मैं वही करूंगी। आप नए लोगों का इंटरव्यू लीजिए, हमारी कंपनी में काम करने के लिए बहुत लोग मिल जाएंगे। पिंटू इसके आगे कुछ नहीं कहता और चला जाता है। अगले ही दिन कंपनी में इंटरव्यू देने के लिए कुछ लोग आते हैं और उनमें से एक था नीरज। वो बहुत समय से एक अच्छी नौकरी की तलाश में था और इस नौकरी से उसे बहुत उम्मीदें थी।
आज तो ये नौकरी मैं पाकर ही रहूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए।
नीरज का इंटरव्यू रिमझिम ही लेने वाली थी। वो उसे अपने ऑफिस में बुलाती है, पर जैसे ही नीरज रिमझिम को देखता है वो चौंक जाता है। हाँ तो क्या नाम बताया तुमने अपना?
जी नीरज, मैंने आपको पहले भी देखा है।
क्या?
वो कुछ नहीं, कुछ नहीं।
नीरज रिमझिम को बड़े ध्यान से देख रहा था। उसे रिमझिम बहुत सुंदर लगती है और उसे देखकर वो मुस्कुराने लगता है, लेकिन रिमझिम को लगता है कि नीरज भी उसके टकलेपन पर हंस रहा है। ओह, तो तुम्हें मेरे टकलेपन को देखकर हंसी आ रही है। माफ करना, तुम यहाँ काम नहीं कर सकते, चले जाओ यहाँ से। नीरज कुछ समझ नहीं पाता कि रिमझिम ने ऐसा क्यों कहा।
जी नहीं, मैं हंस नहीं रहा था, आपको गलतफहमी हुई है।
मुझे कुछ नहीं सुनना, जाओ यहाँ से। पिंटू अंकल, अगले महीने की डील के लिए जो भी एक्स्ट्रा काम पड़ेगा मैं वो खुद रात को जाग कर कर लूंगी। मुझे किसी नए को नहीं रखना। और तुम मिस्टर नीरज चले जाओ यहाँ से। नीरज दुखी होकर वहां से चला जाता है। उसे कुछ दिनों में एक दूसरी कंपनी में नौकरी मिल जाती है और वो कंपनी का मालिक रिमझिम की कंपनी को बिल्कुल पसंद नहीं करता था। उन दोनों कंपनीज के बीच में उस डील को लेकर कंपटीशन था कि कौन अगले महीने उस डील को लेगा। ऐसे ही एक महीना बीत जाता है और रिमझिम कड़ी मेहनत करती है। उस डील को पाने के लिए कई कंपनियां मीटिंग में आई हुई थी। वहां पर रिमझिम थी और नीरज अपने बॉस यश चोपड़ा के साथ था।
<laughs> अरे रिमझिम, तुम्हें मीटिंग में आना ही था तो जरा विग लगा कर आती, मुझसे तुम्हारा टकला बिल्कुल भी नहीं देखा जाता। <laughs>
इस बात से वहां पर मीटिंग में मौजूद सभी लोग हंसने लगते हैं सिवाय नीरज के। रिमझिम कुछ कहती उससे पहले ही नीरज बोल पड़ता है,
सही कहा बॉस ने, आपसे रिमझिम जी का टकला नहीं देखा जाता, लेकिन उनकी एक और चीज है जो आपसे बिल्कुल नहीं देखी जाती। क्या? वो क्या नीरज? उनकी कामयाबी। पिछले चार सालों से आपकी कंपनी उनकी कंपनी से आगे निकलना चाह रही है, मगर आप हर बार मुंह के बल गिर जाते हैं। आप तो उनके पैर की धूल के बराबर भी नहीं है। वो आपसे सौ गुना ज्यादा समझदार हैं और आज की ये डील भी वही लेकर जाएगी। फिर आपको उनका मजाक उड़ाना महंगा पड़ जाएगा।
नीरज की इस बात से सभी लोग एकदम चुप हो जाते हैं और यश को बहुत गुस्सा आता है।
तेरी इतनी हिम्मत नीरज के बच्चे, तू मेरी कंपनी में काम करता है या उस रिमझिम की? मैं तुझे अभी के अभी इस नौकरी से निकाल रहा हूं।
ये सुनकर रिमझिम कहती है, कोई बात नहीं यश चोपड़ा जी, अच्छा हुआ आपने खुद ही नीरज को निकाल दिया, क्योंकि अब मैं उसे अपनी कंपनी में रख रही हूँ। ये सुनकर नीरज खुश हो जाता है और रिमझिम के पास जाकर बैठ जाता है। मीटिंग शुरू हो जाती है और रिमझिम की सारी मेहनत सफल होती है। वो डील उसे ही मिलती है। मीटिंग से बाहर निकलकर रिमझिम नीरज से कहती है, नीरज तुम तो मुझे जानते भी नहीं, फिर भी तुमने सबके सामने मेरा साथ दिया, जबकि एक महीने पहले मैंने तुम्हें बेवजह अपनी कंपनी से भगा दिया था।
वो दरअसल रिमझिम, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं।
ये सुनकर रिमझिम चौंक जाती है। क्या क्या मतलब नीरज? अब तुम तुम मजाक कर रहे हो ना? भला तुम्हें एक टकली लड़की से शादी क्यों करनी है?
रिमझिम, तुमने कुछ समय पहले एक औरत की जान बचाई थी और उन्हें अस्पताल ले गई थी। वो मेरी मां थी। मैंने तुम्हें जब अस्पताल से जाते हुए देखा तभी मुझे तुम पसंद आ गई थी। मैं उस वक्त भी नौकरी की तलाश में था और अनजाने में मैं तुम्हारी ही कंपनी में नौकरी ढूंढते हुए आ गया, लेकिन तुमने गलतफहमी की वजह से मुझे नौकरी नहीं दी। और जरा किस्मत हो देखो, हम आज यहां दोबारा मिल गए।
मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा नीरज कि मुझ जैसी टकली लड़की को भी कोई पसंद कर सकता है।
ऐसा मत कहो रिमझिम, तुम बहुत खूबसूरत हो और मुझे बहुत पसंद भी हो। मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। क्या तुम भी मुझे पसंद करती हो?
हाँ।
तो बस, शादी पक्की।
नीरज और रिमझिम दोनों हंसने लगते हैं और कुछ ही दिनों में शादी कर लेते हैं। रिमझिम नीरज के घर की अमीर टकली बहू बनकर चली जाती है, लेकिन उसे वहां पर इतना प्यार मिलता है कि वो दोबारा कभी अपने टकलेपन से दुखी नहीं होती है। मीना एक बड़े ही अमीर घर से थी, लेकिन उसके माता पिता के एक्सीडेंट के बाद अचानक से उसके ऊपर संकटों का पहाड़ टूट पड़ता है। उसे अपना बड़ा सा घर छोड़कर गांव में जाकर रहना पड़ता है और उसकी शादी भी सर पर होती है। ऐसे में गांव में उसकी कुछ नई सहेलियां बनती हैं जो कि गरीब होकर भी मीना की बहुत मदद करती हैं। आइए देखते हैं कि आखिर कैसे गरीब सहेलियां अमीर सहेली की शादी करवाएंगी। असल में मीना के मम्मी पापा बहुत अमीर थे, लेकिन उन दोनों का एक दिन अचानक से एक्सीडेंट हो जाता है और वो दोनों मर जाते हैं। पिता के अचानक जाने की वजह से उनका बिजनेस भी डूब जाता है और उनकी जमा की हुई सारी कमाई चली जाती है। यहाँ तक कि मीना का घर भी बिक जाता है। हे भगवान, ये सब क्या हो गया? सब बर्बाद हो गया। मेरे मम्मी पापा मुझे छोड़कर चले गए और साथ साथ उनके जमा किए हुए सारे पैसे और हमारा घर भी। अब जो कुछ भी थोड़ा बहुत बचा है मुझे उसे लेकर गांव में जाकर रहना पड़ेगा। उसी दिन मीना अपना बचा हुआ धन लेकर गांव चली जाती है। गांव में मीना की माँ का एक छोटा सा घर था, वो वहीं पर रहने लगती है। एक दिन गांव की कुछ लड़कियां सुषमा, परी और जया मीना से मिलने आती हैं। अरे आप सब कौन है? आप सबको तो मैं नहीं जानती, कोई काम था क्या मुझसे? अरे नहीं नहीं मीना, असल में हमने अपने मम्मी पापा से तुम्हारे बारे में सुना, हमें बहुत दुख हुआ, इसलिए हम चाहते थे कि हम तुमसे मिलने आए और तुमसे दोस्ती करें। हाँ मीना, तुम गांव में पहले कभी नहीं आई, लेकिन मेरी माँ ने बताया कि जब तुम्हारी माँ छोटी थी तब वो इसी घर में रहती थी और वो दोनों बहुत अच्छी दोस्त थी, तो क्यों ना अब हम भी अच्छे दोस्त बन जाएं। हाँ, और तुम यहाँ किसी और को जानती भी नहीं ना, तुम्हारा कोई दोस्त भी नहीं होगा। नई जगह पर कुछ अच्छे दोस्त बन जाएं तो रहना बहुत आसान हो जाता है, इसीलिए हम तुमसे मिलने आए हैं। उम्मीद करते हैं कि हम अच्छे दोस्त बन सकेंगे। उन तीनों की बातें सुनकर मीना की आंखों में आंसू आ जाते हैं। मुझे नहीं पता था कि शहर के उन अमीर लोगों से अच्छे गांव के गरीब लोग होंगे। तुम लोग को पता है जब मेरे मम्मी पापा गुजर गए और हमारा सारा पैसा चला गया, मेरी एक भी अमीर सहेली ने मेरा फोन नहीं उठाया और सबने मुझे अपने घर पर रुकने भी नहीं दिया। वो सब सिर्फ हमारे पैसों की वजह से मेरी दोस्त बनी थी। ये सुनकर जया, सुषमा और परी को भी बहुत दुख होता है। अरे कोई बात नहीं, अब जो हो गया सो हो गया, अब हम क्या कर सकते हैं। अब बीती बातों को भूल जाओ, हम तीनों आ गए हैं ना, सारे गांव में हमारी दोस्ती मशहूर है और अब से तुम भी हमारी दोस्त। अब देखना सब कुछ धीरे धीरे अच्छा हो जाएगा, बस तुम हौसला रखना।
अरे वाह, शुक्रिया दोस्तों मेरी मदद करने के लिए, और मैं भी ये दोस्ती खूब अच्छे से निभाऊँगी। इस दिन के बाद से मीना, जया, परी और सुषमा अच्छी दोस्त बन जाती हैं। लेकिन कुछ दिन बाद जब मीना अपने छोटे से घर में खाना बना रही थी, तब उससे मिलने गाँव में कोई आता है। ये और कोई नहीं, मीना का मंगेतर रवि था। मीना की शादी रवि से तब तय हुई थी जब उसके मम्मी पापा ज़िंदा थे। रवि को देखकर मीना चौंक जाती है। अरे रवि, तुम यहाँ कैसे?
मीना, आखिरकार तुम मुझे मिली गई। मैंने तुम्हें कितना ढूंढा। उस वक्त मैं फॉरेन में था और जब तक मुझे तुम्हारे माता पिता के बारे में पता चला और मैं वापस यहाँ आया, तुम गायब हो चुकी थी।
तो और मैं क्या करती रवि? मुझे कुछ समझ ही नहीं आया मैं क्या करूँ। ना मुझे किसी से मिलने की इच्छा थी और ना ही बात करने की, इसलिए मैं चुपचाप यहाँ चली आई।
नहीं मीना, तुम मेरे साथ वापस चलो, हम शादी कर लेंगे और फिर तुम अपने पापा का बिज़नेस फिर से शुरू करना। मुझे पूरा यकीन है कि तुम सब ठीक कर दोगी और मैं भी तुम्हारी मदद करूँगा। तुम एक बहुत ही होनहार लड़की हो। यहाँ गाँव में तुम्हारा क्या भविष्य होगा?
नहीं रवि, हम शादी नहीं कर सकते,
क्या? पर क्यों मीना?
क्योंकि अब मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं है और मैं तुमसे पैसे लेकर शादी नहीं करूँगी, ये मेरे उसूलों के खिलाफ है।
क्या ये तुम कैसी बातें कर रही हो मीना? हमारी शादी होने वाली है। ये कैसे उसूल हैं? अगर तुम अपने होने वाले पति की मदद नहीं लोगी तो किसकी मदद लोगी?
तभी वहाँ जया, सुषमा और परी आ जाती हैं। मीना, माफ़ करना, हमने तुम दोनों की सारी बातें सुन ली।
मीना, ये सब कौन है?
ये सब मेरी सहेलियाँ हैं। गाँव में आने के बाद इन सबने मेरी बहुत मदद की। ये लोग नहीं होती तो मैं यहाँ रह ही नहीं पाती। हाँ और आगे भी करेंगे मीना, हम तीनों तुम्हारी शादी कराएँगे और वो भी इसी गाँव में धूमधाम से। क्या? मगर ये कैसे मुमकिन है परी? नहीं, तुम सब ये कैसे करोगे? क्यों नहीं मुमकिन है मीना? हम चारों दोस्त कम और परिवार की तरह ज़्यादा है। हाँ, अगर तुम हमें अपना परिवार नहीं मानती तो अब वो बात अलग है। नहीं नहीं दोस्तों, ऐसी कोई बात नहीं है। अब तुम्हें लोग तो मेरा परिवार हो। तो फिर ये तय रहा मीना, तुम्हारी शादी हम ही कराएँगे, वो भी इस गाँव में धूमधाम से। रवि, तुम्हें तो कोई परेशानी नहीं है ना?
नहीं नहीं, भला मुझे क्या परेशानी होगी? मुझे तो बस अपनी मीना से शादी करनी है। फिर मैं कल ही अपने माता पिता को लेकर यहाँ आ जाऊँगा। हम एक हफ़्ते में शादी कर लेंगे।
क्या एक हफ़्ते में? मगर इतनी जल्दबाजी क्यों रवि?
मीना, अगर अभी नहीं करेंगे तो मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि फिर मुझे तीन साल के लिए फॉरेन जाना है। मुझे वहाँ अपना बिज़नेस शुरू करना है। फिर तीन साल बाद ही मैं वापस यहाँ लौटूँगा।
मीना ये सुनकर परेशान हो जाती है कि भला उसकी गरीब सहेलियाँ इतनी जल्दी शादी की तैयारियाँ कैसे करेंगी। लेकिन जया, सुषमा और परी उसे यकीन दिलाती हैं कि वो चिंता न करे और वो सब मिलकर सारी तैयारियाँ संभाल लेंगी। फिर क्या था, अगले ही दिन रवि और उसके माता पिता गाँव में आ जाते हैं। उधर सुषमा, जया और परी शादी की तैयारियों में जुट जाती हैं।
सबसे पहले वो सब मीना को लेकर गांव की एक साड़ियों की दुकान पर जाती हैं। दोस्तों, तुम सब मुझे यहाँ क्यों लेकर आए हो? मीना, इस दुकान में तुझे बहुत सुंदर सुंदर साड़ियां कम दामों पर मिल जाएंगी, तो तुम एक सुंदर सी लाल रंग की साड़ी पसंद कर लो अपनी शादी के लिए। देखना हम तुम्हें उस साड़ी में कितना सुंदर सजाएंगे, तुम एकदम सीता माता लगोगी। हाँ, और रवि राम भगवान। <laughs> सभी सहेलियां हंसने लगती हैं। इसके बाद मीना साड़ियां देखने लगती है और उसे एक लाल रंग की साड़ी बहुत पसंद आती है। दोस्तों, मुझे ये साड़ी पसंद आई, लेकिन ये काफी महंगी है। तुम लोग इतने पैसे कहाँ से लाओगी? चिंता मत कर मीना, हमारे मम्मी पापा ने जो पैसे हमारी शादी के लिए जमा किए थे, हम उसमें से पैसे निकाल लेंगे। क्या? मगर ये सही नहीं रहेगा सुषमा। मगर वगर कुछ नहीं मीना, हमसे जितना बन पड़ेगा हम करेंगे। हाँ, हम तेरी शादी वैसी एकदम अमीरों जैसे ठाट बाट से तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन कोई कमी भी नहीं आने देंगे। नहीं दोस्तों, तुम लोग जितना कर रहे हो वही बहुत है। मैं फिर से एक बार कहूंगी कि तुम लोगों का दिल बहुत बड़ा है। मैंने इतने साल तक शहर में रहकर देखा, लेकिन वहां कोई भी इंसान बिना अपने स्वार्थ के किसी के लिए कुछ नहीं करता था। मीना की सहेलियां उसे वो साड़ी दिला देती हैं। इसके बाद वो सब मीना के घर जाती हैं। मीना, शादी के दिन हम ये पूरा घर बहुत सुंदर तरीके से सजा देंगे और देखना इसी घर के बाहर तेरी शादी का मंडप लगवाएंगे। मगर दोस्तों, उसके लिए तो हमें लोगों को बुलवाना पड़ेगा सजावट के लिए, बहुत खर्चा हो जाएगा। क्या? क्या लोगों को बुलाना पड़ेगा? मगर क्यों? वो शहर में तो जब भी कोई जन्मदिन की पार्टी होती थी तो बाहर से लोगों को बुलवाकर हम लोग घर सजवाते थे, यहाँ ऐसा नहीं होता क्या? <laughs> नहीं मीना, हम सब मिलकर ही सजावट करेंगे और तू भी हमारी मदद कर सकती है। ये सब तो तेरे लिए एकदम नया होगा ना, देखना बहुत मजा आएगा। हम लोग गाने बजाएंगे और फिर सजावट करेंगे। हाँ मीना, खूब मजा आएगा। मीना ये सुनकर खुश हो जाती है। अगले दिन से ही सुषमा, जया और परी मिलकर घर को सजाने में लग जाती हैं। एक बार जब पूरा घर सज जाता है तब वो सब मिलकर घर के बाहर मंडप लगवाती हैं। मीना भी उनकी मदद करती है और उसे इस सब में बहुत मजा आ रहा था। वाकई में दोस्तों, मुझे नहीं पता था कि इन सब कामों को करने में भी इतना मजा आ सकता है। <laughs> मीना और क्या, पर अब जल्दी चल, घर और मंडप तो सजा लिया, लेकिन अभी तुझे सजाना बाकी है। हाँ और क्या, ये लो, हमारी दुल्हन तो अब तक तैयार ही नहीं हुई। दूल्हे राजा अगर इसे ऐसे देखेंगे तो यही कहेंगे कि हमने ध्यान नहीं दिया। चलो चलो दुल्हन जी, आपको तैयार करना है। <laughs> मीना और बाकी सहेलियां हंसने लगती हैं। मीना उनके साथ घर के अंदर चली जाती है और फिर जया, सुषमा और परी मिलकर मीना को तैयार करती हैं। सबसे पहले वो मीना को उसकी सुंदर लाल साड़ी पहनाती है और फिर उसका मेकअप करती है। तैयार होने के बाद वाकई में मीना बहुत खूबसूरत लगती है। मीना के साथ साथ उसकी सहेलियां भी उसके साथ तैयार हो जाती हैं। अरे वाह मीना, तुम तो बहुत खूबसूरत लग रही हो। तुम आज तक की इस गांव की सबसे खूबसूरत दुल्हन हो। <laughs> वो इसलिए क्योंकि अभी तुम सबकी शादी नहीं हुई ना, इसीलिए।
सब हंसने लगते हैं। तभी बाहर से ढोल नगाड़ों की आवाज़ आने लगती है। लगता है बारात आ गई। चलिए दुल्हन जी, आपके दूल्हे राजा आ गए। मीना शर्माते हुए मंडप तक जाती है और फिर रवि भी दूल्हे के लिबास में मंडप पर आ जाता है। पंडित जी भी आ जाते हैं और वो रवि और मीना की शादी कर देते हैं। शादी के बाद विदाई का भी समय आ जाता है और चारों सहेलियों की आँखों में आँसू थे। दोस्तों, अगर तुम सब ना होती तो पता नहीं मेरा क्या होता। जब तुम सब मेरे जीवन में आई तब तो मैं एकदम हार चुकी थी, लेकिन तुम सबने मुझे बचा लिया। मैं तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं भूल पाऊँगी। तीनों सहेलियाँ मीना को गले लगा लेती हैं और फिर मीना रवि के साथ फौरन चली जाती है। तीन साल बीत जाते हैं और फिर एक दिन मीना वापस उसी गाँव में लौटती है। उसे देखकर जया, सुषमा और परी बहुत खुश हो जाते हैं। मीना, इतने समय बाद तुम्हें हमारी बिल्कुल भी याद नहीं आई क्या? बहुत याद आई सुषमा, मगर मैंने फैसला कर लिया था कि जब तक मैं अपने पापा का बिज़नेस फिर से शुरू करके सब ठीक नहीं कर लूँगी, तब तक वापस नहीं आऊँगी। लेकिन अब सब पहले जैसा हो गया है। मैं अमीर हो चुकी हूँ और अब मैं तुम सबका एहसान उतारूँगी। क्यों? मगर हमें कुछ नहीं चाहिए मीना। नहीं परी, तुम सब मेरे साथ शहर चलो। मैं तुम्हें अपनी कंपनी में नौकरी दूँगी और मैंने तुम लोगों के लिए बहुत अच्छे लड़के भी ढूंढे। <laughs> तुम सबने मिलकर मेरी शादी कराई थी और अब मैं भी तुम सबकी शादी कराऊँगी। <laughs> ये सुनकर वो सब बहुत खुश हो जाती हैं और हंसने लगती हैं और आखिर में सब अच्छा हो जाता है।
Please subscribe this channel.